हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आप सब भी ठीक ठाक होंगे, स्वस्थ होंगे, हम भी ठीक हैं। और आज की वीडियो मैंने शुरू की है हार्ड वर्किंग से। सुबह ही सुबह एक्सरसाइज हो जाती है अगर ऐसे कुट्टी काटते हैं। ये थोड़ी सी ही मक्का थी, शायद मक्का थी या जवार थी, मुझे पता ही नहीं है सही से। तो अभी पापा जी मूठ लगा रहे हैं और दीदी काट रही हैं। आप सब पूछते भी रहते हो कि आपकी जेठानी कहाँ है, दिखाई नहीं देती, तो मिल लीजिए इनसे भी, देख लीजिए। अगर ऐसे कुट्टी काटते हैं तो एक्सरसाइज भी हो जाती है, शरीर भी कम हो जाता है ऐसा करने से। पर ये थोड़ी सी ही थी आज, इस वजह से काट रहे हैं हाथ से, नहीं तो मोटर से ही काटते हैं। वैसे भी पापा जी ने काटी थी ज़्यादा, इनसे भी नहीं काटी गई, इनसे भी ये भी थक गई थी, फिर पापा जी ने काटी है। इन्होंने बस थोड़ी सी एक दो मूठ लगाई थी पापा जी ने, तभी ये थक गई और इसमें मशीन में भी जाम सा लग गया था, फिर पापा जी ने घुमा दिया था इसे जो रह गई थी। और अभी देखिए रात को बारिश हुई थी तो सारे में गिल्ला हो रहा है, साफ़ हो गया है फर्श भी। यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा ही गंदा हो रहा था नल के पास में, तो वहाँ पे मैंने पानी डाल के धो दिया है, झाड़ू भी सारे में लग गई थी। पर अभी यहाँ पे कूड़ा फैल गया है, दोबारा से लगाना पड़ेगा मशीन के पास में। सुबह का सारा काम करने के बाद अभी दोपहर का शुरू हो चुका है। मैं बना रही हूँ कढ़ी। आज हम कढ़ी चावल बना रहे हैं, साबुत मसूर लौकी भी बनेगी। तो जिस जिसका जो भी खाने का मन हो आ जाइए। तीन तीन सब्जी बन रही है। साबुत मसूर तो मोनिका ने रख दिया और इधर कढ़ी मैं बना रही हूँ, हेल्प हो जाएगी मोनिका की भी, नहीं तो काफ़ी टाइम लग जाएगा इसमें। कढ़ी का मन कर रहा था मेरा और दीदी का, तो हम अपने लिए कढ़ी बना रहे हैं और बाकी के लिए मसूर। मोनिका के लिए बनेगा लौकी, क्योंकि इसको डॉक्टर ने मना किया है ऐसी ऐसी चीज़ें खाने को। अभी जब तक पेट सही नहीं हो जाता तब तक ये चीज़ बंद ही रहेंगी, तो वो अपने लिए लौकी बनाएगी। अभी मसूर तो रख दिया बनने के लिए। और यहाँ पे जो गेट ज़रा सी देर भी खोल दे, कोई आ जाए किचन में तो साथ के साथ ही उसी के साथ में मक्खी घुस जाती हैं एक दो, तो मैं उन्हीं को बाहर भगा रही थी। अभी गेट खुल रहा है क्योंकि मोनिका काम कर रही है, नहीं तो गेट बंद कर दे तो कुछ नहीं आता इसमें। फिर कढ़ी मैं थोड़ी बना रही हूँ, बच्चों के हिसाब से बनाऊँगी, क्योंकि फिर बच्चे भी कहते हैं कि हमें भी यही खाना है। अगर कोई चीज़ हम थोड़ी बना दे तो बच्चों की फरमाइश चलती है फिर कि हम तो यही खाएंगे, इसी वजह से मैं उसी हिसाब से बना रही हूँ जिससे कि बच्चे भी खा लेंगे। और अभी मैंने यहाँ पे सारे सूखे मसाले भी रख लिए थे, छोंक भी तैयार था, सूखे मसाले ऐड कर दिए हैं और अभी हींग भी डाल दिया इसमें थोड़ा सा। हींग डालने के बाद अभी इसको चला दूँगी थोड़ी देर के लिए। और अभी छोंक हो चुका है तो इसमें मैंने कढ़ी का जो बनाया था ये भी छोड़ दिया था। फिर मेरे याद आया कि इसको छानना चाहिए, क्योंकि मट्ठा जो है मैंने छाना नहीं था पहले, उसमें फिर मलाई सी आ जाती है। तो अभी मेरे याद आ गया, थोड़ा सा ही गिर पाया था तभी याद आ गया, तो मैंने इसको फिर छान लिया कढ़ाई में ही। पानी घेर दे मोनिका इसमें थोड़ा सा, एक गिलास।
थोड़ा सा मैंने इसमें पानी भी ऐड कर लिया, क्योंकि फिर अगर मट्ठा खट्टा हो तो कढ़ी भी खट्टी लगती है, खट्टी कढ़ी अच्छी नहीं लगती हमें किसी को भी। तो थोड़ा सा पानी डाल लिया था, इससे इसका खट्टापन चला जाएगा, फिर खट्टी नहीं लगेगी कढ़ी। मम्मी को भी नहीं पसंद है खट्टी कढ़ी, तो इसी वजह से थोड़ा सा अगर पानी डाल ले ठंडा तो इसमें फिर खट्टापन नहीं रहता कढ़ी में। मोनिका भी बाहर खड़ी होकर छोंक काट रही है मसूर के लिए, मसूर में छोंक लगेगा उसी के लिए छोंक तैयार कर रही है। किचन में बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, बाहर तो फिर भी थोड़ी बहुत हवा लगती रहती है, तो इसी वजह से वो वहीं पे खड़ी होके छोंक तैयार कर रही है। और तीन तीन सब्जी बनाई आज। आ जाओ फ्रेंड, तीन तीन सब्जी बन रही है, लौकी, कढ़ी, मसूर, चावल। रात को इतनी तेज़ आंधी तूफान आया और बारिश भी, तो हमारे यहाँ पानी भी ख़त्म हो चुका है। जो पानी भरते हैं हम खाना बनाने के लिए वो ख़त्म हो गया था। अभी मम्मी जी गई थी लेने के लिए नल पे से नीचे से, तो तभी मैं चावल भिगो दूँगी। अभी चावल भी नहीं भिगोए हैं क्योंकि पानी नहीं था यहाँ पे, और टैंक का पानी हम यूज नहीं करते खाने पीने के उसमें। मोनिका ढूंढ रही थी मूसली माम जिससे कि कुछ पीसना था, तो वही ढूंढ रहे थे, मिल ही नहीं रही कहाँ है। फिर मेरे याद आया बाहर रखी थी, जमे रखे हुए थे बाहर कट्टा जमों का, तो उसी पे मैंने रख दिया था कि हवा में ना उड़ जाए। पर आज जमे सारे वो हमारे धोवन में गए पशुओं के आगे, क्योंकि बंदरों ने झुट्टा कर दिया उनको और हम इधर उधर हो गए, तभी बंदर आ गए और उनको झुट्टा करके चले गए। जितने भी जमे तोड़े थे वो सारे बेकार हो गए।
हम क्या लड़ रहे हैं, हम तो अपनी बात कर रहे हैं।
लड़ लो आज, ननद भाभी को लड़ना भी तो चाहिए।
हम तो कभी भी लड़े ना लड़े।
बाद में फिर जो आटा रह रहा था उससे इस कट्टे पे तोड़े हैं थोड़े से जमे, यही रह रहे हैं। और मम्मी का जब से मन भी दुखी हो रहा है कि सारी मेहनत बेकार गई, वैसे ही कमर में दर्द होने लगता है बैठे बैठे जमे तोड़ने में, इतनी मेहनत से टूटते हैं। ना तो बंदर ने वो खाए और ना ही कुछ हुआ उनका, बस ऐसे ही बेकार चले गए, सारी मेहनत बेकार हो गई। मम्मी का भी मन दुखी हो रहा है। तो अभी मसूर भी बन चुकी है, कढ़ी भी बन चुकी है, चावल भी। इधर दूध रखा हुआ है दूसरे गैस पे, और इस वाले गैस पे छोंक रही है मोनिका लौकी अपने लिए। तो हमारा खाना तैयार है, आ जाइए आप सब भी गरम गरम खाना खाने के लिए। मौसम अच्छा हो रहा है वैसे आज। थाली तैयार है, आ जाइए फ्रेंड्स। एक सब्जी रह गई,
मैं भी मम्मी के साथ खाता हूँ और।
लौकी की रह गई है बस।
सारा काम ख़त्म हो चुका है, बस अभी अभी निपटा है सारा काम, झाड़ू पोछा भी हो चुका है। नीचे सरसों फैल रही है, हल्की हल्की सी बूंद भी पड़ रही थी। मैं सोची थी कि तेज़ ना आ जाए कहीं, सरसों भीग जाए, मम्मी को बोल देते हैं इसको उठा लेंगे यहाँ से, नहीं तो गिल्ली हो जाएगी, हल्की हल्की सी पड़ रही है अभी तो। वैसे धूप निकली हुई है, चांस तो नहीं लग रहे बारिश आएगी, पर फिर भी मौसम का कुछ नहीं पता कब क्या हो जाए, तो इसको उठा लेंगे अभी। आज मोनिका भी जा रही है अपने मायके, तैयार हो रही थी, बच्चे भी सारे वहीं हैं। बच्चे सुबह से ही कर रहे हैं कि आज तो चाची जी चले जाएगी, मन भी नहीं लगेगा। सारे बच्चे मोनिका के पास में ही रहते हैं, लूडो खेलते रहते हैं मोनिका के साथ में, इनका मन लगा रहता है। मोनिका का भी आज घर खाली खाली हो जाएगा, तो अभी बस थोड़ी देर में ही जाएगी, शाम का टाइम हो रहा है। सुबह
नहीं तेरे गड्ढे में कुल्ला।
देखो घर जाने का माँ।
सही है नमस्ते दीदी।
नमस्ते।
इसका इसका ध्यान रखो गरीब।
ये तो मरीज़ है।
मैं तो
मज़े भी आना है। मोनिका भी जा चुकी है, हम भी अपने काम में लग जाते हैं। शाम का खाना आज तो मुझे बनाना है, कई दिनों से तो मेरी ड्यूटी हट रही थी, आज खाना ही बनाना है और सभी अपने अपने कामों में लगे हुए हैं। नीचे पापा जी दूध निकाल रहे हैं गाय का, मम्मी भी दूध ही निकलवा रही है उनके साथ में, गोबर हो रहा था उसी को हटा रही हैं। दो टाइम काम का ज़ोर ज़्यादा रहता है, एक तो सुबह में और एक शाम में। शाम में भी अगर हम जल्दी जल्दी काम निपटाए तो टाइम से ख़त्म हो जाता है, नहीं तो फिर लगे रहो रात तक। अभी सभी अपने अपने कामों में व्यस्त हैं। मम्मी पापा जी दूध निकाल रहे हैं, ये दीदी इनको गाय को पानी पिला रही थी और फिर यहीं पे बाँध देंगे। अभी तो धूप आ रही है हल्की हल्की सी, पर फिर इसका भी दूध निकालना है, अभी इसको यहाँ पे बाँध देंगे।
गाय को पानी तो पीना नहीं है इधर उधर देखना है कि क्या क्या रखा हुआ है। बाल्टी में देख रही थी कि क्या क्या रखा हुआ है इसमें। एक डिब्बा रखा हुआ था जिसमें हम धोवन करते हैं, उसी में लगी थी। फिर मम्मी ने कहा तोड़ देगी, इसे बाँध दो। तब इन्होंने फिर इसको बाँध दिया। तो फ्रेंड्स आप पूछ रहे थे काली तोरी क्या होती है, इसको बोलते हैं काली तोरी। आज हम बना रहे हैं काली तोरी।
बस ये तोरी जैसी ही रहती है।
उसको घिया तोरी बोलते हैं, इसको काली तोरी बोलते हैं। वो जाती है, ये गाँव में पाई जाती है। <laughs> हाँ शहरों में काली तोरी है, वो घिया तोरी काली ना मिलती।
ठंडा लगा देंगे।
तो अभी आप सबको थोड़ी सी वीडियो दिल्ली की भी दिखा देते हैं क्या क्या कर रहे हैं दोनों मिलके। आज उन्होंने अपने कमरे की शिफ्टिंग की है, दूसरे कमरे में सामान शिफ्ट किया है, तो उसी को लगाने में लगे हुए हैं। ये अलमारी है, इसमें सारे कपड़े रख लिए हैं। इधर ये इन्होंने किचन के लिए लिया था, पर ये भी इनके कपड़े रखने के काम में आ रहा है।
फेंको कहाँ? है?
रुक जा वीडियो।
इधर कूड़े में फेंको कहाँ बता।
दोनों के लिए अपना सामान लगाने में लगे हुए हैं, सारा सामान फैला हुआ है। दोनों को पूरी मेहनत करनी पड़ेगी साफ़ सफाई में भी और सामान लगाने में भी। इधर ये बाथरूम है और यहीं पे किचन भी है और एक कमरा है। इनको तो यही बहुत, मैं कह रही थी कि किस तरह का मकान लिया है, इतने अच्छे मकान से और फिर टूटे फूटे से में आ गए। ऐसे तो गांव में भी नहीं रहते। <laughs> गांव में तो कह रहे थे कि लड़कों को तो ऐसे ही मिलता है, अगर साथ में फैमिली हो तो फिर अच्छी कंडीशन में मिल जाता है, नहीं तो सब ऐसा ही देते हैं लड़कों को। तो चलिए आज का वीडियो अगर आप सबको पसंद आया है तो लाइक कर दीजिएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखिए और वीडियो को एंजॉय कीजिए लास्ट तक।